नया आईबियन सेटन होसला है अर्विंद केजडिवाल को पार्टी में जो पद है उससे निकालना है इसका फैसला राष्टे कारिकानरी लेगी बहुत सारी बाते कहीं कुमार विश्वास ने क्या संकेद है इसको अगर हम और थोड़ा सुधार करना चाहें कि जो पांच मांगे हैं वो पांच मांगे इन्होंने जो 17 तारीक को रखी थी वो पांच मांगे मान ली गई हैं और इस टीफा जहां तक उनका मंजूर करने का सवाल है तोड़ी देर में साफ होगी और अर्विंद के जिवाल के जहां तक का जो सीफा है वो उस पर सिती 28 तारीक को साफ होगी जो राष्टी परिशत की जो बैठक है हम कुछ यहां पर मुव्मेंट हम देख रहे हैं पार्टी का से यह है कि जो सीफ़े की से पहले जो योगय द्यादव परशानद भूशड के सीफ़े से पहले जो इन्हों ने जो मांगे रखी थी वह आम आदमी पार्टी की पीएसी ने मान ली है बाते और जाहिए सी बात की इतने दिन तक जो कवायग चल रही थी सीफ़े मान ली गई थी उसके बाद एक नई मांग आज रखी गई कि अर्विंद केजरिवाल राष्टिय संयोजक पद से सीफा दें तो पीसी ने इस बात को सिरे से नकार दिया है और पीसी ने काया कि अभी तक जो पार्टी की तरफ से कहा जा रहा था कि समवाज चल रहा है कि अनी से निकाला जाना और यह सब पूरा तै है और वह आज एक्दम साफ हो गया और यह जो इस्तीफे का जो लैटर है मैं अमित यह थास तोर्ट पे दर्शकों को दिखाना चाहूंगा इसमें साफ लिखा गया कि इस आर एक्सेप्टिट बोथ ऑफ उस विल हैपीली स्ट प्रफ नेशनल एक्शिट्विटेव एंड विल आलसो गिव रेजिग गिव अप ओल अधर पार्टी पोस्ट एंड रिस्पोंसिबिलिटी यानि सभी पद छोड़ देंगे अगर उनकी मांगे मान ली गई यह पाच मांगे कंपने यह पार्टी का दावा है कि उनकी पाचो विकरान से पूछे अब क्या होगा राश्टे कारिकारणी से स्तीफा मनजूर हो गया इन दोनों को पार्टी में रहने दिया जाएगा विकरान तकर इतना सब कुछ होने के बाद अब सीधा जो नेशनल एक्जिक्यूटरी से निकाले जाने की ख़बर सी वो एकड़म पुखता है अब सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या यह पार्टी में रहेंगे नहीं रहेंगे इस बात पर भी बहुत ज़्यादा शक और शुबा है कि वो पार्टी में रह पाएंगे क्योंकि बात इतनी ज़्यादा आगे बढ़ चुकी है कि जो इस्तीफे का जो लेटर यह लेटर जब हमने 17 तारिक को चलाया था तो दोनों पक्षों की तरफ से कहा गया था कोई इसे कंफर्म नहीं कर रहा था और यह कह रहे थे कि ऐसा कोई लेटर सामने नहीं आया है लेकिन आज यह लेटर सामने आया है और उस समय प्रशान भूशन और योगेंद्यादों भी यह कह रहे थे कि ऐसा कोई पत्र नहीं लिखा गया इतना सब होने के बाद इतनी समवाध हिंता होने के बाद और इतनी कड़वाट होने के बाद अब एक साथ काम कर पाना बेहर दी नामुम्किन है और एनी में रह पाना तो मुश्किल लगी रहा है पार्टी में बचे रहना भी कोई असान काम नहीं होगा अमित आप लगातार देख रहा है विकरांट कहे रहा है कि पार्टी की तुम से कहा जा रहा है अब समबात बिलकुल खत्म हो गया जो कोशिशें एक सुलक की जारी थी वो बिलकुल खत्म है अब रास्टा बिलकुल बंद भेंग हो गया और क्या केसी ने मान ली है और अब आज उनके मुताबिक पार्टी के मुताबिक एक नई मांग जो रखी ते बहुत जो यह चौकाने वाली मांगते की अर्विंद केज़िवाल भी सीफा दे संयोजक के पसे तो इसको तो उन्होंने टाल दिया लेकिन आज इन्होंने पार्टी ने है कि पार्टी में बने रहेंगे या नहीं कौन को मौझूद था आज की बैठक में अमित आज की बैठक में कुमार विश्वास से पंकज गुपता थे मनीश सिसोधिया थे आशिश केतान थे को दर्विंद केज्रिवाल थे इसके रहावा एक दो लोग और थे और पार्टी भले इसको एक अनापचारिक बैठक के कह रहे थी लेकिन यहां पर पूरी यह जो रूप रेखा थी कि कैसे इनको निकाला जाए हाँ पर कैसे इनको इस चीफे पर अंतिम मुहर लगा जाए है वो आज यहां पर इस बैठक में तह हो गई है जी और इस फैसले के बाद अभी प्रशान भूशन या योगेंद्र यादव की तरफ से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई है हम लगातार उनसे संपर करने की कोशिश कर रहे हैं अब हमारी अंतिम बार जाब उनसे बात हुई थे तो उनका यह कहना था कि हम इस सीफा नहीं देंगे यहां पर और हमने इस बारे में कोई निर्णन नहीं लिया था यह ऐसा उनकी ओर से कहना था और अब देखना है कि अब जब यहां पर पार्टी का यह कहना है कि उनने सारी बाते मान ली है अब इन लोग खुद इसकी पार देते हैं या नहीं यह देखने वाली बात होगी अमित अपने दर्शकों के लिए हम जाएंगे क्या विकरान से पूछें लगातार जब से विवाद शुरू हुआ है कुछ ना कुछ अंतर कले की खबरे आम आद भी पार्टी से निकल के आती रही विकरान ते एक बार संशेप में पूरा मामला एक बार हमारे दर्शकों को पिर से समझाएं आगे विकरान जी है मारे पास आप बताई कि कैसी पूरा विवाद शुरू हुआ और किसे तरीके से यह संग्षेप में बताएंगे एक सबसे बड़ी बात कि अभी तक जो कहा जो यह 17 तारीक का जो इस्तीफा है पार्टी ने इसे सार्वजनिक कर दिया ल कि पार्टी का यह दावा है कि प्रशांद भूशन और योगें रियादव ने एक नई शर्च जो रख दिये कि अर्विन केजरिवाल संयोजक का पद छोड़े तो अब हम यह साथ कह सकते हैं कि 28 तारीक को यह तैय होगा कि आम आदमी पार्टी में अर्विन केजरिवाल रह कि प्रशांद भूशन और योगें रियादव का स्तीफा राश्टे कारेकारणी से मनजूर हो गया है आज क्या राश्टिये कारकार्णी से ये पूरा का पूरा सीफा मंदूर हो गया है या नहीं? अमित मुझे लग रहा है कुछ confusion हो रहा है कौन सा सीफा मंदूर होने की खबर नहीं है जो सीफा इन्होंने सीफे की जो पेशकरश की थी वो चिठी आम आदमी पार्टी ने उजागर की है पहली चीज और दूसरी चीज जो सीफे में जो शर्तों की मांग की थी वो शर्ते आम आदमी पार्टी ने मान ली है और तीसरी चीज की जो आज आम आदमी पार्टी के मुताफिक अर्विंद केजडिवाल के जो सीफे की पेशकरश इन लोग ने की थी उसको 28 सारीक के दिन टाल दिया गया यह तीन चीज़े हैं और अब जो अर्विंद केजडिवाल इस सिफा इन लोगों ने मान ली है तो अमित मैं एक बार फिर अपने दर्शकों के लिए पूरी ख़बर बताऊंगी अगर कहीं गलती हो तो आप जबूर मुझे रोकिएगा पांच मांगे प्रशाद बूशन और योगें रियादव की तरफ से पांच मांगों के साथ एक चिठी दी दी गई थी और उसमें कहा गया था कि अगर ये पांच मांगें मान ली गई तो हम नाशनल इग्जेकेटिव से स्तीफा दे देंगे ये पांच मांगें मान ली गई तो आज पीएसी की मीटिंग से पहले इन लोगों ने अपनी एक और शर्त उसमें जोड़ दी वो शर्त य तुकि आज PAC को लगा कि ये शर्ट नहीं मानी जा सकती या पार्टी इस पर नहीं फैसला ले सकती इस पर National Council ही फैसला ले सकता है जिसकी बैठक 28 मार्च को होनी है तो ये फैसला तो यानि कि जो स्तीफा देनी कि इनों ने पेशकर्श की थी कि पांच मांगे मानी जाए तो स्त स्तिफा देंगे तो एक छटी मांग रख दी है तो दोनों ही चीजों पर अब 28 मार्च के बाद पैसला होगा सही कह रहे हूं जी बिलकुल यही आज इस बैठक के मायनेत है और 28 तारीक तो ही उस दिन साफ होगा कि अर्विंद केजिरिवाल यहां पर जो राशी परिशत की बैठक है उसमें वो राशी कारकार्णी के अर्दक्ष रहेंगा और दूसरा इनके सीफे को पार्टी किस तरीके से लेती है व अब उस दिन भी यह साफ होगा जी बहुत जादा अब मतलब जो टूट की जो हम खबरे कह रहे थे अभी खबरे नहीं रहे गए हमें तब यह साफ हो गया है कि पार्टी तूट चुकी है कोई एक खेमा ऐसा भी होगा जो प्रशांद भूशर और योगेंद रियादव के सा जाना चाहेगा जी बिल्कुल यह अंतर कले थी और लगातार ऐसी खबरे आ रहे थी कि यह लोग समर्थन जुटाने की कोचिश कर रहे हैं योगेंद यादव प्रशांद भूशर आला की प्रशांद भूशर योगेंद यादव ने सीच को मना किया था और लोग यहां पर लेकिन पार्टी का एक खेमा ऐसा है जो योगेंद यादव और प्रशांद भूशर के समर्थन में हो और ये भी कह रहा है कि वो इनको चाहता है कि राश्री कारेकारणी में बने रहे हैं लेकिन ये बहुत जो अभी फिलहाल कुछ दिनों से केज़िवाल बुटका ये पू इसी भी तरीके से पार्टी जो है इनको इस सीफा देना चाहते हैं अगर ये सीफा नहीं देते हैं तो इस बात की पूरी संभावना है कि इनको बाहर का भी रास्ता दिखाए जाए